hello doston तो आपका अपने channel cmcq में आपका स्वागत है। तो दोस्तों आज हम आपको बताएंगे कि area of cercle की कोडिंग JavaScript में कैसे की जाती है। तो चलते दोस्तों शुरू करते हैं कोडिंग। नई व्यूवर्स जल्दी से सब्सक्राइब कर ले ताकि मेरी नई वीडियोस आप तक पहुंचते रहे। तो यहाँ पे मेरे पास है नोटपैड प्लस प्लस और चलते हैं करते हैं कोडिंग। तो सबसे पहले हमें लिखना होता है दोस्तों यहाँ पे H T M L, H T M L, तो लिख लेते हैं हम एच टी एम एल। उसके बाद हमें करना है इसको सेव, तो कंट्रोल एस से सेव कर लेते हैं और इसको सेव करते हैं हम यहाँ पे डेस्कटॉप पे। और यहाँ पे नाम दे देते हैं दोस्तों इसको एरिया, और एरिया के साथ डॉट एच टी एम एल आपको ज़रूर लगाना है। तो एच टी एम एल एक्सटेंशन के साथ इसको सेव कर लेते हैं और उसके बाद करते हैं कोडिंग। तो सबसे पहले हमें लिखना है जो कॉमन टैग है एच ई डी हेड, उसके बाद टाइटल। तो ये सारे जो है हमारे कॉमन टैग है और टाइटल के अंदर भी हम लिख लेते हैं एरिया। तो दोस्तों ये जो आप टैग देख सकते हो यहाँ पे, ये हर कोडिंग के अंदर आपको लिखने पड़ते हैं। तो यहाँ पे लिख लेते हैं हम टाइटल और टाइटल को करते हैं बंद। तो ये हमारा टाइटल बंद हो चुका है। उसके बाद हमें करना है हेड बंद, तो हेड भी बंद कर लेते हैं। फिर हमें जो यहाँ पे दोस्तों बॉडी स्टार्ट करनी है तो बॉडी स्टार्ट कर लेते हैं। उसके बाद हमें स्क्रिप्ट स्टार्ट करनी पड़ती है, तो यहाँ पे हम कर लेते हैं स्क्रिप्ट स्टार्ट। उसके बाद एंडिंग टैग यानी जितने भी हम यहाँ पे खोल रखे हैं हेड, टाइटल, बॉडी, स्क्रिप्ट, तो यहाँ पे हेड को तो हमने बंद कर दिया, टाइटल भी बंद कर दिया, बॉडी और स्क्रिप्ट और एच टी एम एल को अब हमें बंद करना है जो हमारे एंडिंग टैग है। तो यहाँ पे सबसे पहले आपको स्क्रिप्ट बंद करना पड़ेगा, तो एस, स्क्रिप्ट बंद कर लेते हैं और ये हमारा स्क्रिप्ट बंद हो चुका है। फिर उसके बाद हमें बॉडी बंद करनी है, तो ये देख सकते हो दोस्तों हमारा बॉडी भी बंद हो चुका है। उसके बाद हमें करना है एच टी एम एल बंद, तो कर लेते हैं एच टी एम एल को बंद। तो ये हमारा एच टी एम एल भी बंद हो चुका है। फिर करते हैं यहाँ पे स्टार्ट कोडिंग। अब जो है स्क्रिप्ट के बाद हमें लेना पड़ेगा वेरिएबल। तो सबसे पहले हम ले लेते हैं वेरिएबल और वेरिएबल के लिए वी ए आर लेते हैं। तो यहाँ पे हम दो वेरिएबल लेंगे, एक तो आर और एक एरिया। तो आर यहाँ पे दोस्तों आपका रेडियस है सर्कल का और एरिया जो है आपका एरिया निकालने का लिए है। तो यहाँ पे हमने दो वेरिएबल ले लिया है, एक तो आर और एक एरिया। तो आर को यहाँ पे डिक्लेयर कर लेते हैं, तो R equals to P A R S E parse I int. तो यहाँ पे दोस्तों इंट का जो है आई वो कैपिटल होना चाहिए। उसके बाद ओपन ब्रैकेट, फिर प्रॉम्प्ट लिखना है आपको और ये हमने प्रॉम्प्ट भी लिख लिया। उसके बाद फिर से ओपन ओपन ब्रैकेट और फिर आपको कोटेशन के अंदर लिखना है इंटर द रेडियस ऑफ, आपको यहाँ पे फिर लिखना है कि इंटर द रेडियस ऑफ सर्कल। तो यहाँ पे आपको लिखना है enter the radius of circle और इसके कोटेशन बंद करने हैं। फिर यहाँ पे दो बार जो है ब्रैकेट भी बंद करना पड़ेगा, क्योंकि आपने दो बार जो है हमने ब्रैकेट ओपन किया था, इसलिए दो बार बंद करना होगा। फिर सेमीकोलन, उसके बाद यहाँ पे आपको एरिया लिखना है, एरिया इक्वल्स टू। अब दोस्तों यहाँ पे जो आपका एरिया का फॉर्मूला होता है वही लिखना पड़ेगा। तो यहाँ पे आपका एरिया का फॉर्मूला क्या होता है, पाई आर स्क्वायर, और पार पाई की क्या वैल्यू होती है, थ्री पॉइंट वन फोर। और यहाँ पे जो है एक यहाँ पे हो जाएगा आपका मल्टीप्लाई का साइन और फिर रेडियस, फिर मल्टीप्लाई का साइन और फिर रेडियस। तो यहाँ पे आपका हो चुका है पाई आर इस पाई आर स्क्वायर. तो यहाँ पे पाई आर स्क्वायर हो चुका है दोस्तों। फिर आपको यहाँ पे नेक्स्ट क्या लिखना है, कर्ली ब्रेसेस के अंदर document document dot write, curly braces के अंदर लिखना है आपको डॉक्यूमेंट डॉट राइट, फिर ओपन ब्रैकेट, फिर यहाँ पे कोटेशन के अंदर लिखना है आपको कि एरिया ऑफ सर्कल। तो यहाँ पे लिख लेते हैं एरिया ऑफ सर्कल। तो area of circle equals to, फिर यहाँ पे स्पेस और उसके बाद यहाँ पे कोटेशन, फिर स्पेस और फिर आपको प्लस के साथ जो है एरिया लिखना पड़ेगा। तो यहाँ पे हम लिख लेते हैं एरिया, उसके बाद ब्रैकेट को बंद करना है, फिर हमें कर्ली ब्रेसेस को भी बंद करना होगा। तो ये दोस्तों यहाँ पे आपकी कोडिंग जो है वो कंप्लीट हो चुकी है। और चलते हैं दोस्तों, पहले इसको करना पड़ेगा हमें सेव। तो कर लेते हैं यहाँ से सेव, या फिर आप कंट्रोल एस भी यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पे हम सेव कर लेते हैं, उसके बाद चलते हैं चेक करते हैं कि हमारी कोडिंग जो है वो रन हो रही है कि नहीं। तो दोस्तों इसको कर लेते हैं मिनिमाइज़, और यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों एरिया जो है हमारा आ चुका है और इसको कर लेते हैं डबल क्लिक। और ये देख सकते हो दोस्तों यहाँ पे जो हमारा कोडिंग जो है वो रन हो चुका है और ये पूछ रहा है enter the radius of circle. तो अगर आपका रेडियस यहाँ पे वन टू है तो देखते क्या आता है आपका आंसर। तो दोस्तों कुछ गड़बड़ी हो गई लग रहा है। तो देख सकते हो दोस्तों यहाँ पे आंसर जो आपका इसलिए नहीं आ रहा था क्योंकि यहाँ पे देख सकते हो डॉक्यूमेंट के जो है आपका टी जो है नहीं आया। तो दोस्तों छोटी-छोटी गलतियों से भी यहाँ पे आपका जो है प्रोग्राम रन नहीं होगा। अगर आप एक पॉइंट भी नहीं लगाते हो तो भी आपका प्रोग्राम जो है वो रन नहीं होगा। तो यहाँ पे हमने टी लगा दिया है और कर लेते हैं इसको सेव, और फिर से यहाँ पे जो है हम कर लेते हैं रिफ़्रेश। तो रिफ़्रेश हो चुका है दोस्तों। यहाँ पे हम डालते हैं अपना वैल्यू और वैल्यू डालते हैं टू और एंटर मारते हैं, तब भी नहीं हुआ। तो यहाँ पे देख सकते हो दोस्तों एरिया आ चुका है, एरिया ऑफ सर्कल 12.56। और एक और एग्जांपल देख लेते हैं हम, यहाँ पे डालते हैं यहाँ पे हम फोर। तो फोर का देख सकते हो दोस्तों एरिया ऑफ सर्कल आ चुका है। अगर आप कोई भी एरिया सर्कल का जो है रेडियस डालोगे तो आपका जो है एरिया निकल के आ जाएगा सर्कल का। तो यहाँ पे डाल लेते हैं 56। तो देख सकते हो दोस्तों 56 का भी जो है एरिया आ चुका है।
तो यहाँ पे एरिया ऑफ सर्कल आपका जो है रन हो रहा है। तो यही सिंपल सी कोडिंग, छोटी सी कोडिंग आपका एरिया ऑफ सर्कल का। तो देख सकते हो दोस्तों यहाँ पे आपको कोडिंग दिखाई दे रही होगी, तो आप चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो ताकि आपको याद रहे। तो दोस्तों आशा करता हूँ कि आप लोग समझ गए होंगे। तो thank you दोस्तों, thank you for watching and keep subscribe ताकि मेरी नई वीडियोस आप तक पहुँचती रहे।